नमस्कार, मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं Money9 JhatPat. देश में इलाज को किफ़ायती बनाने और दवाओं की कीमत घटाने के लिए सरकार तेजी से काम कर रही है। दवाओं की कीमत कम करने के लिए सरकार Trade Margin Rationalization यानी TMR formula को लागू करना चाहती है। इस मुद्दे पर नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी यानी NPPA ने पिछले हफ्ते सभी स्टेक होल्डर्स के साथ एक बैठक की। इस बैठक में आए सभी स्टेक होल्डर से इस मामले पर अपने अपने सुझाव देने के लिए कहा गया है। NPPA वही संस्था है जो देश में अनुसूचित दवाओं की अधिकतम खुदरा मूल्य तय करती है। इस बैठक में Indian Drug Manufacturer Association, Indian Pharmaceutical Alliance, Organisation of Pharmaceutical Producers of India और All India Drug Action Network के प्रतिभागियों ने भाग लिया। All India Organisation of Chemist and Druggist ने अपना सुझाव सरकार को सौंप दिया है। इसमें उसने कहा है कि PTR यानी प्राइस टू रिटेलर पर होलसेल डीलर्स के लिए ट्रेड मार्जिन 10% और रिटेलर के लिए MRP पर 20% मार्जिन तय किया जाना चाहिए। ऑर्गेनाइजेशन का यह भी कहना है कि सरकार को जेनेरिक दवाओं के लिए एक स्पष्ट परिभाषा लेकर आना चाहिए। इस तरह की जेनेरिक दवाओं के लिए थोक विक्रेताओं के लिए मार्जिन MRP का 15% और खुदरा दुकानदार के लिए 35% तय किया जाना चाहिए। दवाओं पर मार्जिन तय होने से कंपनियां ज़्यादा मार्जिन का लालच देकर दवा विक्रेताओं को महंगी दवाएं बेचने के लिए मजबूर नहीं कर पाएंगी। डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल ने भी नीति आयोग को दवाओं पर ट्रेड मार्जिन को तर्कसंगत बनाने के लिए अपने कुछ सुझाव दिए थे, जिसमें एक सुझाव गैर अनुसूचित दवाओं पर ट्रेड मार्जिन 43% पर सीमित करने का था। इस सुझाव को फिलहाल कैंसर की दवाओं पर लागू किया गया है, जिससे कैंसर उपचार में इस्तेमाल होने वाली दवाओं की कीमत कम हुई है। डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल ने यह भी सुझाव दिया है कि सभी तरह के फॉर्मुलेशन और डोसेज पर ट्रेड मार्जिन को 100% पर सीमित किया जाना चाहिए। 2 से 5 रुपए प्रति यूनिट वाली सस्ती दवाओं को Trade Margin Rationalization से बाहर रखने की सिफारिश की गई है। All India Organisation of Chemist and Druggist ने NPPA के कैंसर दवाओं पर 30% मार्जिन तय करने के फैसले की तारीफ करते हुए कहा है कि इसी तरह का फॉर्मूला अन्य सभी दवाओं की कीमत के लिए भी लागू किया जा सकता है। अगर सरकार दवाओं के मार्जिन को फिक्स करती है तो इससे लोगों को निश्चित ही दवाओं की महंगाई से कुछ राहत मिलेगी।